नमस्ते मैं हूँ सचिन गोयल और आपका स्वागत करता हूँ आमारे चैनल जैपुर्दा पिंक सिटी पर चुकंदर शरीर के पाचन तंत्र और रक्त संचरन तंत्र के लिए बहुत लापकारी होता है आयुर्वेद में इसे विश नाशक भी कहा गया है और ये पूरे शरीर की भीतर से सफाई करता है आज मैं आपको स्वास्ते के लिए चुकंदर के पाच फायदे बता रहा हूँ 100 ml चुकंदर का रस लीजिए इसमें 25 ml गाजर का रस और 25 ml टमाटर का रस मिला लीजिए साथ ही इसमें आधा चमच नीबू का रस और स्वाद अनुसार काला नमक भी अच्छी दरह मिला लीजिए इसे रोजाना दिन में एक बार पीना चाहिए इससे कुछी दिनों में कब्स करोग ठीक हो जाता है एक चुकंदर कद्दू कस कर लीजिए इसे 250 ml पानी में मिला लीजिए और अच्छे तरह उबाल लीजिए अब इस पानी को छान लीजिए और ठंडा होने दीजिए चुकंदर के इस पानी की 30 ml मात्रा दिन में 4 बार लेनी चाहिए इसे रोजाना लेने से कुछ हफतों में ही गूर्दे की पत्थरी गलकर छोटी हो जाती है और मूतर के साथ बाहर भी निकल जाती है एक चुकंदर की ताजा पत्यां एक लीटर पानी में डाल कर अच्छी तरह उबाल लीजिए फिर इस पानी को छान लीजिए और ठंडा होने दीजिए इस पानी से रोजना सिर को धोना चाहिए इससे सिर की जुएं बहुत ही जल्दी समाप्त हो जाती है एक चुकंदर को छोटे टुकडों में काट लीजिए इसमें चुकंदर की दो ताजा पत्यां काट कर मिला लीजिए और इसका रस निकाल लीजिए चुकंदर के इस रस की 100 मिलिलेटर मात्रा रोजना दिन में एक बार पीनी चाहिए यह उच्छ रक्तचाप यानि हाई ब्लड प्रेशर को शीगरी सामान्य कर देता है चुकंदर का 50 मिल रस लीजिए इसमें 50 मिलिलेटर पालब का रस 75 मिलिलेटर गाजर का रस और 25 मिलिलेटर सेप का रस अच्छी तरह मिला लीजिए इसे रोजना दिन में एक बार पीना चाहिए इससे खून की कमी बहुत ही जल्दी दूर हो जाती है आप ये सभी घरेल उपचार हिंदी में हमारी वेबसाइट जैपुर्दा पिंक सिटी डाट कॉम से प्रिंट भी कर सकते हैं ऐसे ही सरल घरेल उपचार देखे रहने के लिए आज ही हमारे चैनल जैपुर्दा पिंक सिटी को फ्री सब्सक्राइब कीजिए आप ये सब्सक्राइब कीजिए